दोस्तों नमस्कार, Rpsc exams यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। हमारा जो आज का टॉपिक है मृदा एवं भूमि संसाधन है। इससे पहले हम जो आपकी सात की और आठ की यूनिट कंबाइंड रूप से चल रही थी उसमें पढ़ चुके हैं जल संसाधन। और आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि सात की और आठ की यूनिट में एक टॉपिक मानव संसाधन दे रखा है, तो आप उसको खुद पढ़ेंगे क्योंकि उसमें न तो समझाने वाली बात है और न कोई नोट्स बनाने वाले, वो आंकड़े हैं, आपको याद करने हैं और किसी भी गाइड से आप याद कर सकते हैं। और याद क्या करना है कि भारत के संदर्भ में जो भी बातें फर्स्ट और लास्ट हैं, जैसे अनुसूचित जाति, जनजाति, साक्षरता किस राज्य में प्रथम है, ये सब बातें, और लास्ट राज्य कौन सा है, जनसंख्या घनत्व किस राज्य में सर्वाधिक है, किसमें कम है, केंद्र शासित प्रदेशों में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किसमें है और किसमें कम है, ये बातें आपको किसमें याद करनी है, जनसंख्या अर्थात मानव संसाधन में। और राजस्थान के संदर्भ में आपको गहराई से पढ़ना है और भारत के संदर्भ में ऊपर ऊपर से। तो ये टॉपिक आप खुद पढ़ेंगे। दूसरी बात, आपकी सात आठ रोज से क्लास नहीं हो पाई किसी कारणवश से। आज शुरुआत करते हैं आपका टॉपिक मृदा और भूमि संसाधन। मिट्टी के अध्ययन के विज्ञान को क्या कहते हैं? मृदा विज्ञान कहते हैं। और जिसका मिट्टी का अध्ययन किया जाता है मृदा विज्ञान में, उसे क्या कहा जाता है? पेडोलॉजी। अब भारत में मिट्टियों के जो प्रकार हैं, विशेषता कितने हैं? चार। कितने प्रकार हैं? चार प्रकार हैं। इनके बारे में हम पढ़ेंगे। वैसे आपकी भूगोल है वो ज़्यादा कुछ टॉपिक हैं समझने लायक हैं, कुछ टॉपिक हैं जैसे आपको ज़्यादा से ज़्यादा इनको याद करना होगा, तो आप समझने लायक हैं तो उनको समझाएंगे और जैसे जैसे टॉपिक पढ़ते जाते हैं इनको साथ साथ क्लियर करते चलें। भारत में मिट्टियों के प्रकार के संदर्भ में पहली मिट्टी है जलोढ़ मिट्टी। अब ध्यान रखना कि जलोढ़ मिट्टी बनती कैसे है, ये नदियों द्वारा बहा के लाई जाती है और किनारों पे जो मिट्टी होती है वो जलोढ़ मिट्टी होती है। नदियों द्वारा बहा के लाई गई मिट्टी क्या कहलाती है? जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी में जो अधिकता होती है वो पोटाश की अधिकता होती है, न कि आयरन, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, इन सब की। किसकी अधिकता होती है? पोटाश की, जिसके कारण इसकी उर्वरता जो शक्ति है वो अत्यधिक होती है। किसकी? जलोढ़ मिट्टी की। भारत के कुल क्षेत्रफल के लगभग 22% भाग पे क्या पाई जाती है? जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। अब दो प्रकार की होती है, एक तो बागर, दूसरी खादर। कौन सी मिट्टी? जलोढ़ मिट्टी। अब ये नदी है तो इसके जो पास में है जैसे, तो ये तो होगी कौन सी? खादर मिट्टी। और जो दूर है दूर दूर जब कभी कभी जैसे नदियों में बाढ़ आ जाती है तो वो मिट्टी क्या होती है, दूर दूर तक फैल जाती है, तो दूर फैली मिट्टी क्या कहलाती है, बागर। जो पास होती है वो नई मिट्टी होती है तो वो क्या कहलाती है, खादर। तो ये भी ध्यान रखना कि नई जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है, खादर, और पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बागर। नदियों के जस्ट किनारों पे क्या पाई जाती है, खादर, और नदियों से दूर क्या पाई जाती है, बागर मिट्टी। नेक्स्ट है आपकी काली मिट्टी। काली मिट्टी को क्या कहा जाता है, दूसरे नाम से जाना जाता है, वो रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है। निर्माण होता है बेसाल्ट की जो चट्टानें हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि काली मिट्टी का निर्माण बेसाल्ट चट्टानों से होता है। इनके टूटने से जैसे किसी कारणवश इसमें दरारें पड़ जाती हैं, चटकने से बेसाल्ट चट्टानों के काली मिट्टी का निर्माण होता है। अब इसका काला रंग क्यों होता है? टिटेनीफेरस जो मैग्नेट है, मैग्नेटाइट और जीवाश्म की उपस्थिति के कारण किसका रंग काला होता है, काली मिट्टी का। जीवाश्म और मैग्नेटाइट की उपस्थिति के कारण। और निर्माण कैसे होता है, बेसाल्ट चट्टानों से। इसमें आयरन, चूना, एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम की क्या होती है, फेरस, चूना और एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम की क्या होती है, अत्यधिक मात्रा होती है। किसमें, काली मिट्टी में। काली में जो उत्पादन होता है वो कपास की खेती के लिए उपयुक्त होती है, उत्पादन की दृष्टि से काली मिट्टी। राजस्थान में किन जिलों में काली मिट्टी पाई जाती है? बूंदी, टोंक, ये जो क्षेत्र है उसमें काली मिट्टी पाई जाती है राजस्थान के। तो आपको ध्यान रखना कि काली मिट्टी जो बेसाल्ट चट्टानों के टूटने से इसका निर्माण होता है और जो काला रंग होता है वो मैग्नेटाइट और जीवाश्म की उपस्थिति के कारण सर्वाधिक मात्रा में एल्यूमिनियम, आयरन, चूना और मैग्नीशियम पाया जाता है। कपास की खेती के लिए महत्वपूर्ण है। राजस्थान के बूंदी और टोंक जिलों में पाई जाती है। नेक्स्ट है लाल मिट्टी। दो मिट्टी पड़ चुके हैं, जलोढ़ और काली मिट्टी। निर्माण होता है रव्यदार व कायंत्रित जो आपकी चट्टान अर्थात सेल है उनके विघटन से टूटने से। इस मिट्टी में सिलिका और आयरन की बहुलता होती है। किसमें? लाल मिट्टी में आयरन की बहुलता होती है। लाल रंग किसके कारण होता है? लोहे ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण। ध्यान रखना कि लाल रंग लाल मिट्टी का वो लोहे ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है और प्रकृति होती है अम्लीय।
राजस्थान के जो अरावली पूर्वी क्षेत्र हैं उनमें ये मिट्टी पाई जाती है। तो तीन चार बातें ध्यान रखनी है कि निर्माण कायांतरित चट्टानों से होता है, आयरन की बहुलता होती है, लाल रंग होता है लोहे ऑक्साइड की वजह से, और प्रकृति अम्लीय होती है। और राजस्थान के अरावली जो पूर्वी क्षेत्र हैं उनमें ये मिट्टी पाई जाती है। लास्ट है लेटेराइट मिट्टी। निर्माण होता है मानसूनी जलवायु की आर्द्रता तथा शुष्कता के क्रमिक परिवर्तन के कारण। लेटेराइट मिट्टी चाय व इलायची है उसके लिए उपयुक्त होती है। तो ध्यान रखना, चाय एवं इलायची के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? लेटेराइट मिट्टी। और निर्माण कहाँ होता है? आपके जो दक्षिणी पूर्वी राज्य हैं उनमें लेटेराइट मिट्टी का निर्माण होता है मानसूनी जलवायु की आर्द्रता एवं शुष्कता के क्रमिक परिवर्तन के कारण। नेक्स्ट है भूमि संसाधन। अब भूमि संसाधन में हमें क्या-क्या पढ़ना है? वैसे तो भूमि संसाधन को अगर आप बताना चाहो कि इकहत्तर प्रतिशत भाग पे जल पाया जाता है, उनतीस प्रतिशत भाग पे भूमि पाई जाती है और इस भूमि में हम ये ये खेती करते हैं, क्यों करते हैं, ये कोई कारण नहीं होता और ऐसे क्वेश्चन पूछे भी नहीं जाएंगे। जो इम्पोर्टेंट बातें हैं कि भूमि का क्षरण हो रहा है वो किस प्रकार हो रहा है, वहीं से क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है और कारण क्या है। तो भूमि संसाधन है वो उपयोग के आधार पर इसका वर्गीकरण किया गया है, वो हम पढ़ लेते हैं। कुछ बातें हैं जो कि भूमि, वन भूमि किसे कहते हैं, कृषि भूमि किसे कहते हैं, चारागाह किसे कहते हैं, बंजर किसे कहते हैं, ये सब बातें आपको पढ़ लेते हैं थोड़ी थोड़ी। और फिर मुख्य जो बात है वो है कि भूमि जो क्षरण हो रहा है, भूमि का ह्रास हो रहा है, उपयो-, उपयोगिता, उपजाऊपन, गुणवत्ता, उर्वरता शक्ति में कमी हो रही, तो उनके क्या कारण है, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो ज़्यादा ध्यान बस इन्हीं पे कॉन्सेंट्रेट करना है कि भूमि अनुपजाऊ क्यों हो रही है, जैसे वायु प्रदूषित क्यों होती है, ये सब बातें, जल प्रदूषण के क्या कारण है, ये सब हम पढ़ेंगे। तो इसमें है उपयोग के आधार पे वर्गीकरण है। पहली है वन भूमि, वह भूभाग जो प्राकृतिक वनस्पति से ढका हो, वह भूभाग जो प्राकृतिक वनस्पति से ढका हो वह वन भूमि कहलाता है। जैसे आपके जितने भी राष्ट्रीय उद्यान हैं, वन्य जीव अभ्यारण्य हैं, जो आपके बीड़ भूमि है, जो राज्य सरकार ने कंजर्वेशन घोषित कर रखे हैं, वो सब किसमें आते हैं? वन भूमि में। कृषि भूमि फसल उपज हेतु जो उपयुक्त होती है वह भूमि क्या कहलाती है? कृषि भूमि। बंजर भूमि वह भूमि जिसे कृषि योग्य भूमि में नहीं बदला जा सकता, अर्थात वह भूमि कोई कार्य लिए उपयुक्त न हो, उपजाऊपन के लिए। ऐसे नहीं कि बंजर भूमि में औद्योगिकीकरण तो हो ही सकता है, लेकिन उपजाऊ की दृष्टि से उपयोगी न हो और जिसे भविष्य में किसी प्रकार के उपयोग के लिए यूज न किया जा सके, अर्थात उपयोग के लिए काम में न लिया जा सके, उसको क्या कहा जाता है? बंजर भूमि। नेक्स्ट है आपकी चारागाह भूमि, वह भूमि जिस पर पशुओं को चराया जाता है। सब जगह पता है कि गोचर भूमि हमारे यहाँ राजस्थान में पाई जाती है, उसे किस लिए छोड़ा गया था? चारागाह के लिए। वर्तमान प्रतिभूमि उपजाऊपन बढ़ाने हेतु, कि कोई कोई लोगों को देखा होगा कि एक दो साल के लिए भूमि को छोड़ देते हैं कि उसमें उपजाऊपन की मात्रा बढ़ जाए, तो उस प्रकार की भूमि को क्या कहते हैं? वर्तमान प्रतिभूमि, परत भूमि या पड़त भूमि कहते हैं हमारे यहाँ राजस्थान में कि भूमि को परत छोड़ दिया या पड़त छोड़ दिया। तो वर्तमान पड़त भूमि किसे कहते हैं? जिसको एक दो वर्ष के लिए ही छोड़ा गया हो। लेकिन अगर एक दो वर्ष से ज़्यादा के लिए छोड़ दिया गया है उपजाऊपन बढ़ाने के लिए, तो उसे पुरानी प्रतिभूमि या परत भूमि या पड़त भूमि, एक ही बात है। तो आपको ध्यान रखना है कि परत भूमि किसे कहते हैं? उपजाऊपन बढ़ाने हेतु कुछ समय के लिए छोड़ी गई भूमि को क्या कहते हैं? परत भूमि। अब भूमि अवनयन के क्या कारण है? कृषि योग्य भूमि की उर्वरता और उपयोगिता अर्थात गुणवत्ता, इन सब में कमी आना, कि क्या कारण है कि इनमें कमी आई, कि भूमि की उर्वरता में भी कमी आई, उपयोगिता में, गुणवत्ता, ये सब कमी के कारण क्या है, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अवनयन के क्या कारण है, शब्द भी ध्यान रखना कि आपको अवनयन और उन्नयन। तो अवनयन क्या है? ह्रास हुआ है, और उन्नयन भूमि में वृद्धि हुई है या उपजाऊपन इनमें वृद्धि हुई है। तो आपको क्वेश्चन किसी भी प्रकार से पूछ सकते हैं, इन शब्दों का भी यहाँ महत्व बढ़ जाता है कि भूमि अवनयन का कौन सा कारण है। तो तीन कारण ऐसे दे देंगे और एक कारण दे देंगे कि वनों की कटाई क्या है, अवनयन का कारण, न कि उन्नयन का कारण। तीन कारण आपको दे दिए अवनयन के और एक दे देंगे उन्नयन का। तो आपको छांटना होगा कि उन्नयन का कौन सा कारण है। अब पढ़ लेते हैं कि भूमि अवनयन अर्थात भूमि ह्रास के क्या कारण है। पहला है मृदा अपरदन। मृदा अपरदन के बहुत से कारण हैं। जो भी बात होती है मृदा अपरदन से संबंधित, जैसे हवा है, चक्रवात है, आंधियाँ हैं और वनों की कटाई, ये सब मृदा अपरदन के भी एक महत्वपूर्ण कारक होते हैं। मृदा अपरदन है वो इन्हीं कारणों पर टिकी होती है कि आंधियाँ आपकी राजस्थान में सर्वाधिक जो पश्चिमी भाग है उनमें आंधियाँ चलती हैं, तो मृदा अपरदन का सर्वाधिक कारण क्या है, वहाँ आंधियाँ हैं।
तो पर्टिकुलर क्वेश्चन किस हिसाब से पूछा जाएगा वो भी ध्यान में रखना है। दूसरा है वनों की कटाई, अत्यधिक वनों की कटाई, जहां आपकी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति हो रही है फिर भी आप लोग अंधाधुंध वनों की कटाई कर रहे हैं तो गलत है। अत्यधिक कीटनाशकों का उपयोग, जैसे हम आजकल अत्यधिक उपजाऊ लेने के लिए अर्थात अत्यधिक मात्रा में अन्न उत्पादन करने के लिए अत्यधिक मात्रा में कीटनाशकों का भी उपयोग कर रहे हैं, तो यह भी एक भूमि का जो अवनयन है उसका कारण है। लवणता की वृद्धि, अत्यधिक सिंचाई करने से क्या होती है, भूमि में लवणता की जो वृद्धि होती है वो भी भूमि अवनयन का कारण है। अत्यधिक खनन और पशु चारण, मरुस्थलीकरण भी भूमि अवनयन का एक कारण है। दे आप लोग देख रहे हो कि मरुस्थलीकरण में वृद्धि हो रही है धीरे धीरे, तो इसका कारण क्या है, ये एक दूसरे से आपस में जुड़े हुए हैं। जैसे वनों की कटाई है, अत्यधिक पशु चारण है, खनन है, ये सब मरुस्थलीकरण को क्या करते हैं, बढ़ावा देते हैं। अधिक सिंचाई, अधिक सिंचाई भूमि जो आपका अवनयन है उसके लिए जिम्मेदार है। जैसे आपकी सेम की समस्या ये है, सब किसके कारण है, अत्यधिक सिंचाई के कारण ही हो रही। औद्योगिकीकरण अर्थात अत्यधिक मात्रा में उद्योग स्थापित करना भूमि पे, तो एक तो भूमि है वो जो आपकी उपयोगिता है उसकी वो कम हो रही है। दूसरी बात क्यों हो रही है, क्योंकि इन उद्योगों से जो अपशिष्ट पदार्थ, जहरीली गैसें, ये वायु प्रदूषण का भी कारण है औद्योगिकरण और भूमि प्रदूषण का। क्योंकि बहुत से उद्योगों से निकलने वाले जो हम अपशिष्ट पदार्थ हैं उनको क्या करते हैं, नदियों में बहाते हैं और नदियां अपने बाढ़ के समय वो जल विस्तृत तो होता है और उसके साथ वो हम केमिकल क्या करते हैं, भूमि में जाता है, तो वहाँ भूमि भी उपजाऊ अनुपजाऊ होती है और दूसरी बात जो जल है वो भी प्रदूषित होता है। तो ये जो कारक है आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, आपको मेंशन करना है कि कौन सा कारक कहाँ सर्वाधिक उपयोगी है। आपके क्वेश्चन के हिसाब से कौन सा ज़्यादा सटीक और उत्तर के नज़दीक है वो कारक आपको देखना है। नहरी जल का रिसाव भी भूमि अवनयन का कारण है और अवशिष्ट हर प्रकार से, अपशिष्ट उद्योगों से ही नहीं, हम घर से निकलने वाले अपशिष्ट को भी ऐसे ही भगा देते हैं, जैसे पॉलीथीन हो और हो, जो भूमि में जिनका हास हो वो जल्दी से न हो पाए, ऐसे अपशिष्ट भूमि को क्या करते हैं, उसका अवनयन करते हैं अर्थात उसका हास करते हैं।
तो ये चीज़ें क्या हैं, अवनयन के कारण है। तो आपको ध्यान रखना है कि कौन से, वैसे याद ही होते हैं क्वेश्चनों को, बस ध्यान से पढ़ना है कि कौन कौन से अवनयन के कारण है। फिर आपको ध्यान से इनके आंसर देने होते हैं। इनके कोई ज़्यादा उद्देश्य नहीं होता कि आपको उलझाने का। इम्पोर्टेंट है कि आप क्वेश्चनों को टैकल कैसे करते हैं इस प्रकार के। उम्मीद करता हूँ आपके सबके समझ में आया होगा। जो भी बातें हैं अवनयन है वो इम्पोर्टेंट है कि भूमि जो संसाधन दे रखे हैं उनमें मृदा अवनयन के जो कारक हैं वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आपको ये सब ध्यान रखने हैं। और मृदा चार प्रकार की है, आपको ध्यान रखना है। और आज के टॉपिक में इतना ही। किसी प्रकार की प्रॉब्लम है तो आप बता सकते हो। दूसरी बात, यूनिट फर्स्ट और सेकंड में जो टॉपिक है एक बार ज़रूर दोबारा बताना। मैं पीछे पता नहीं किस वीडियो में आपसे पूछा था, आपने बताया था, लेकिन मैंने वो नोट नहीं किया, तो मैं दोबारा पूछूंगा कि फर्स्ट और सेकंड में कौन से टॉपिक बच गए हैं, तो वो भी अब साथ में ही करवाएंगे, तो आप उनको एक बार बता ज़रूर देना। धन्यवाद।